लारा दत्ता ने मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में रिकॉर्ड मार्क्स हासिल कर अपने नाम किया था ताज। वर्ष 2000 में विश्व स्तर पर सुप्रतिष्ठित सौंदर्य प्रतियोगिता मिस यूनिवर्स जीतने के बाद बॉलीवुड में एंट्री मारने वाली अभिनेत्री लारा दत्ता 16 अप्रैल को अपना 45वां बर्थडे सेलिब्रेट कर रही हैं। देश के खाते में एक और मिस यूनिवर्स का खिताब करने वाली लारा दत्ता का जन्म वर्ष 1978 में उत्तरप्रदेश के गाजियाबाद में हुआ था। लारा के पिता भारतीय वायुसेना में विंग कमांडर थे। इनके पिता एल के दत्ता एक पंजाबी परिवार से आते हैं, जबकि मां जेनिफर दत्ता एंग्लो इंडियन है। लारा की मां जेनिफर भी वर्ष 1967 में मिस मद्रास का ताज जीत चुकी थीं। पूर्व मिस यूनिवर्स लारा ने करीब 18 साल के करियर 30 से ज्यादा फिल्मों में काम किया है। पिछले एक दशक से शादीशुदा जीवन के बीच भी वह फिल्मों का नियमित अंतराल पर हिस्सा बनती रही हैं। इस खास अवसर पर जानिए लारा दत्ता के जीवन के बारे में कुछ रोचक बातें। इकोनॉमिक्स एंड माइनर कम्युनिकेशन में स्नातक हैं लारा। जब लारा दत्ता महज तीन साल की थी, तब उनका परिवार उनके पिता के ट्रांसफर के कारण वर्ष 1981 में बैंगलोर चला गया था। लारा ने अपनी स्कूली शिक्षा Saint Francis Xavier Girls High School और फ्रैंक एंथोनी पब्लिक स्कूल से पूरी की। इसके बाद उन्होंने उच्च शिक्षा के लिए मुंबई यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया और इकोनॉमिक्स एंड माइनर कम्युनिकेशन में स्नातक की डिग्री प्राप्त की। लारा अंग्रेजी और हिंदी के साथ ही पंजाबी और कन्नड़ भी फर्राटेदार बोलती है। उनकी दो बड़ी बहनें हैं, जिसमें सबरीना अंग्रेजी लेखन में फ्रीलांसर के तौर पर काम करती हैं, जबकि उनकी एक और बड़ी बहन का नाम शेरिल है, जो भारतीय वायुसेना में कार्यरत हैं। मां की तरह ही बचपन से मॉडलिंग का शौक रहा। अपनी मां की तरह ही लारा दत्ता को भी बचपन से ब्यूटी पेजेंट में भाग लेने और मॉडलिंग का काफी शौक था। उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में वार्षिक ग्लैडर्क्स मेगा मॉडल इंडिया कंपटीशन जीता। इससे लारा को वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में मिस इंटरकॉन्टिनेंटल पेजेंट में शामिल होने का मौका मिला। बाद में इन्होंने यह खिताब भी अपने नाम कर लिया। वर्ष 2000 में लारा ने फेमिना मिस इंडिया कॉन्टेस्ट में भाग लिया और मिस इंडिया यूनिवर्स का ताज जीता। इससे उन्हें मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में जाने का अवसर प्राप्त हुआ। साल 2000 में ही लारा दत्ता मिस यूनिवर्स बन गई थीं।
लारा ने सभी कंटेस्टेंट में सबसे ज्यादा पॉइंट्स स्विमसूट कंपटीशन और इंटरव्यू कंपटीशन में हासिल किए थे। मिस यूनिवर्स के इंटरव्यू के दौरान जजों ने मेजॉरिटी के साथ लारा को कुल 9.99 मार्क्स दिए थे। मिस यूनिवर्स बनने के बाद फिल्मी दुनिया में एंट्री ली। मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने के बाद लारा दत्ता ने बॉलीवुड फिल्मों में अभिनय करना बतौर करियर के रूप में चुना। लारा ने वर्ष 2003 में हिंदी फिल्म अंदाज से सिने पर्दे पर डेब्यू किया, जिसमें उनके अपोजिट अक्षय कुमार थे। साथ ही ब्यूटी क्वीन प्रियंका चोपड़ा भी उनके साथ फिल्म में मुख्य भूमिका में थीं। करीब दो दशक के फिल्मी सफर में लारा ने कई फिल्मों में काम किया है। Film Billu, no entry, Housefull, partner में लारा दत्ता की परफॉर्मेंस यादगार रही हैं। इस दौरान उन्हें अपनी परफॉर्मेंस के लिए कई पुरस्कार भी मिले। भारतीय टेनिस खिलाड़ी महेश भूपति से की शादी। वर्ष 2011 में अभिनेत्री लारा ने अपनी खुद की होम प्रोडक्शन कंपनी शुरू की। उन्होंने अपने बैनर तले चलो दिल्ली नाम की फिल्म का निर्माण किया। उनकी होम प्रोडक्शन मूवी को फिल्म समीक्षकों ने काफी पसंद किया था। साल 2011 में ही लारा दत्ता ने विख्यात भारतीय टेनिस खिलाड़ी महेश भूपति से शादी कर ली। इन दोनों की एक बेटी भी है। लारा साल 2018 में film welcome to New York में नजर आईं। वहीं पिछले साल अक्षय कुमार के साथ फिल्म बेल बॉटम में दिखीं, जिसमें उन्होंने इंदिरा गांधी का किरदार निभाया। इसके अलावा साल 2022 की शुरुआत में वह एक वेब सीरीज में भी नजर आईं।